Good morning friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है NextgenVyapaar Private Ltd versus Principal CIT 2021। ये मैटर ITAT Kolkata ने डिसाइड किया। इस केस के अंदर जो भी assessee के साथ हुआ वो बिल्कुल यूनिक हुआ, ऐसा बहुत कम केसेस में देखने को मिलता है। इसीलिए मैं इस केस को आप लोगों के सामने डिस्कस कर रहा हूँ कि किस तरीके से, अ, डिपार्टमेंट की जो, अ, सोच है assessee के लिए और जिस तरीके से income tax के प्रोविजंस का assessee की हरेसमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, ये केस उस चीज़ का एक बहुत ही परफेक्ट एग्जाम्पल है। इस केस के अंदर जब assessee की असेसमेंट हो रही थी section 143 sub section 3 के अंदर, तो assessee ने कुछ शेयर एप्लीकेशन मनी रिसीव किया था, कुछ assessee के पास शेयर प्रीमियम आया हुआ था, और जिन लोगों से भी assessee ने ये कैपिटल रिसीव करी थी उन सब की आइडेंटिटी, क्रेडिट वर्थीनेस और जेन्युइननेस के लिए जो भी डॉक्यूमेंटेशन हो सकती थी वो assessee ने दी थी। जो शेयर एप्लीकेंट्स थे उनका भी section 143 sub section 3 के अंदर असेसमेंट पहले हो चुका था। उन सब लोगों को समन्स इशू किए गए थे, उन सब लोगों ने आकर के गवाही दी थी। section 131 sub section 1 के अंदर उन सब की, आ, समन्स का कंप्लायंस भी हो चुका था। लेकिन असेसिंग ऑफिसर ने assessee की एडिशन शेयर एप्लीकेशन मनी को लेकर के कर दिया था। बाद में यहाँ पे भी डिपार्टमेंट का जो है इच्छा पूरी नहीं हुई और प्रिंसिपल CIT साहब ने 263 इशू किया कि ये order prejudicial to the revenue है। लेकिन जब असेसिंग ऑफिसर को दोबारा असेसमेंट करने का दिश-, आ, दिशा निर्देश दिए गए section 263 के अंदर, तो उस टाइम जो असेसिंग ऑफिसर साहब थे उनको ये लगा कि assessee के जो भी इंक्वायरी की गई है वो बिल्कुल प्रॉपर थी। उन्होंने देखा कि पूरे, अ, समन्स का कंप्लायंस हो चुका है, जो शेयर एप्लीकेंट्स थे उनका section 143 sub section 3 के अंदर असेसमेंट हो चुका है, और जब assess, अ, असेसिंग ऑफिसर section 263 के अंदर दोबारा ऑर्डर लिख रहे थे तो उन्होंने उन एडिशंस को डिलीट कर दिया। ये केस के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मोड़ था क्योंकि section 263 जो है वो उसके अंदर उस ऑर्डर को रिवाइज किया जाता है जो कि prejudicial to the interest of the revenue होता है। लेकिन यहाँ पे असेसिंग ऑफिसर ने बहुत हिम्मत का काम किया और एक जिसको कहते हैं कि पहली आ, मेरे पूरे लाइफ टाइम के अंदर एक ऐसा ऑर्डर देखने को मिला जहाँ पे 263 के अंदर असेसिंग ऑफिसर ने assessee की इनकम की एडिशन जो किया था उसको रिड्यूस कर दिया हो, और उसके बाद असेसिंग ऑफिसर ने जो शेयर एप्लीकेशन की एडिशन की गई थी उसको डिलीट कर दिया। बाद में प्रिंसिपल सीआईटी साहब को ये लगा कि ये जो दूसरा असेसमेंट ऑर्डर पास किया गया था 263 के अंदर, ये prejudicial to the interest to the revenue नहीं हो सकता, और उन्होंने दोबारा उस two sixty three oblique one forty three sub section three के ऑर्डर को फिर दोबारा 263 के अंदर रीओपन कर दिया। उनका कहना था कि जो ऑर्डर 263 के अंदर किया गया है वो prejudicial to the interest to the revenue नहीं हो सकता। बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है। कभी ऐसा नहीं होता कि income tax ऑफिसर ने 263 के अंदर assessee की इनकम को कम पे आकलन कर दिया हो, लेकिन इस केस में हुआ। तो जब प्रिंसिपल सीआईटी ने दोबारे इसका 263 के अंदर रिवीजन किया तो यहाँ पे ये मुद्दा था ITAT के पास कि ये जो 263 दोबारा किया गया है, खाली इस पॉइंट पर कि 263 होने के बाद क्या assessee की इनकम को कम भी किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। तो इस केस में ITAT Kolkata ने ये कहा कि यदि 263 के अंदर केस को रीओपन किया गया है और असेसिंग ऑफिसर को ऐसा लगता है कि assessee की गलत एडिशन हो गई है, तो असेसिंग ऑफिसर वो उस एडिशन को डिलीट कर सकता है। फ्रेंड्स, इस केस में दो तीन विचित्र बात हुई। एक तो ये कि दो बार assessee का 263 किया गया, ये नॉर्मल केसेस में देखने को नहीं मिलता, बड़ा यूनिक केस है। डिपार्टमेंट की टॉप लेवल की हाई हैंडेडनेस को शो करता है कि assessee का पहले section 143 sub section 3 में असेसमेंट किया, सारे डॉक्यूमेंट्स देने के बाद उसकी एडिशन कर दिया, उसके बाद भी डिपार्टमेंट का पेट नहीं भरा, 263 के अंदर उसको रिवाइज किया, और जब असेसिंग ऑफिसर को ये लगा कि assessee के साथ अन्याय हुआ है और उसने उस एडिशन को डिलीट कर दिया, तो फिर दोबारे प्रिंसिपल सीआईटी साहब ने उसका 263 के अंदर दोबारा केस रीओपन कर दिया। सोच के देखें कि एक किसी भी लेवल पे डिपार्टमेंट जो है वो लिटिगेशन को ख़त्म नहीं करना चाहता, they just want to linger on the matters. और उसके बाद फिर uh, ऐसी स्कीम्स आती हैं विवाद से विश्वास तक, और ये और उन स्कीम्स का भी क्या हश्र होता है ये हम लोगों ने अपने प्रोफेशनल लाइफ में देखा है। बहरहाल इस केस में ITAT Kolkata ने ये डिसाइड किया कि जो असेसिंग ऑफिसर ने 263 के अंदर assessee की इनकम को कम किया है, क्योंकि सारे पेपर्स assessee ने सबमिट कर दिए थे, शेयर एप्लीकेंट्स की आइडेंटिटी, क्रेडिट वर्थीनेस और जेन्युइननेस प्रूव हो गई थी, तो वो ऐसा कर सकता है और ये नहीं माना जाएगा कि 260 के 263 के अंदर जो ऑर्डर रिवाइज किया गया है वो prejudicial to the interest of the revenue है। फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूँ। केस का नाम है NextgenVyapaar private limited versus principal CIT 2021। ये केस रिसेंटली डिसाइड हुआ है और ये केस Kolkata ITAT ने डिसाइड किया। फ्रेंड्स, इस वीडियो के एंड में मैं आपसे ये निवेदन करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें यदि आप ये चाहते हैं कि आपको जो लेटेस्ट केसेस डिसाइड होते हैं उन लेटेस्ट केसेस का नोटिफिकेशंस आता रहे। और यदि आपका कोई सजेशंस है तो आप वो, वो भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ताकि मैं उन चीज़ों को आने, आगे आने वाले वीडियो में इनकॉर्पोरेट कर सकूं। Thank you friends, thank you.